Hi friends, welcome to my channel Cook with Upasna. आज हम मिनी रवा इडली बनाएंगे। बहुत अच्छी ब्रेकफास्ट है, क्विक एंड हेल्दी recipe भी है। तो चलिए कुछ बनाते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक कप सूजी, जिसे रवा भी कहते हैं, वन थर्ड कप दही, नमक स्वाद अनुसार, आधा चम्मच बेकिंग सोडा। अब एक बाउल में सूजी ले लेंगे। आप इसमें सूजी बारीक भी ले सकते हैं और मोटी वाली भी सूजी, इसमें सूजी कोई मैटर नहीं करता। अब इसमें दही लेंगे। मैं यहाँ पे वन थर्ड दही ली हूँ, आप चाहें तो वन फोर्थ भी दही ले सकते हैं। अब नमक डालेंगे, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर लें। इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है फ्रेंड्स। ये बहुत ही अच्छी ब्रेकफास्ट recipe है। सूजी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और सूजी को घोलते जाएंगे। एक बार ज़्यादा पानी ना डालें, फिर थोड़ा सा पानी डालें और घोलें। अब इसमें थोड़ा सा और पानी डालेंगे और स्मूथ बैटर रेडी कर लेंगे। बैटर गाढ़ा ही रहेगा क्योंकि सूजी बहुत ही ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करता है। अभी बैटर को थोड़ी देर के लिए रख देंगे। अब सूजी घुल गया है। अब इसे पंद्रह मिनट के लिए ढक के इस तरह से छोड़ दें। अभी हमने जो सूजी का घोल को ढक के रखा था पंद्रह मिनट के लिए, अब वो हम खोल के देख लेते हैं। अब ये फूल के रेडी हो गया है सूजी और बहुत गाढ़ा भी हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। अब इसे मिक्स कर लेंगे और परफेक्ट एक बैटर रेडी कर लेंगे। और इसमें आधा चम्मच खाने का सोडा डालेंगे। अब इसे पाँच मिनट तक अच्छे से घोल लेंगे और स्मूथ बैटर इडली का रेडी कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं कि इडली का घोल रेडी हो गया है। अब हम एक इडली का स्टैंड लेंगे। मैं यहाँ पे मिनी इडली बना रही हूँ, इसलिए छोटे वाली स्टैंड ली हूँ मिनी इडली की। अब इसमें थोड़ा सा तेल डाल के इसे ग्रीस कर लेंगे। मैं यहाँ पे हाथ से कर रही हूँ, आप चाहें तो इसे ब्रश से भी कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से ग्रीस करें। ग्रीस करने से इडली नीचे से चिपकती नहीं है। अब ये ग्रीस हो गया है। अब इसमें हम बैटर को डालेंगे। एक छोटी सी स्पून ले लेंगे और इस तरह से पूरे में एक एक स्पून करके डालते जाएंगे सावधानी से। ये मिनी इडली छोटी-छोटी रहती है, इसलिए बहुत जल्दी रेडी भी हो जाती है। अब इसी तरह हम पूरे स्टैंड में डाल लेंगे। अब हमने सारे स्टैंड में इडली का घोल को भर दिया है। अब इसे अरेंज कर लेंगे। अब इसे खौलते हुए पानी में रख देंगे।
हमने एक बर्तन में आधा गिलास पानी गर्म किया है। अब इस पानी में इडली स्टैंड को रख देंगे इस तरह से। आप चाहें तो कोई भी बर्तन में पानी ले सकते हैं। अब इसे कवर कर देंगे। इसे 10 मिनट तक छोड़ देंगे मीडियम फ्लेम में। अब 10 मिनट हो गया है। अब हम इडली को चेक कर लेंगे। अब इसमें ये चिपक नहीं रहा है। अब ये रेडी हो गया है मिनी रवा इडली। अब इसे हम 10 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब ये इडली पूरी अच्छे से ठंडा हो गई है। अब इसे हम निकाल लेंगे। अब एक स्पून की सहायता से इस तरह से निकालेंगे। इसे ठंडा होने के बाद निकालेंगे तो ये बहुत जल्दी ही निकल जाती है। अब इसी तरह हम सारे इडली को निकाल लेंगे। अब हमने सारे इडली को एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इसे फ्राई कर लेंगे। अब हम एक कढ़ाई गरम करेंगे। कढ़ाई गरम करके अब हम उसमें तेल डालेंगे। इसमें ज़्यादा तेल नहीं डालना है, दो चम्मच तेल डालेंगे। अब तेल को अच्छे से गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। अब तेल गरम हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच सरसों। मैं यहाँ पे काला वाला सरसों ली हूँ और आधा चम्मच जीरा। अब जीरा और सरसों चिटक गया है। अब इसमें हम डालेंगे करी पत्ता। मैं थोड़ा सा करी पत्ता ली हूँ। अब इसे भी थोड़ी देर छिटकने देंगे। अब ये चिटक गया है। अब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्ची। मैं हरी मिर्ची को बीच से कट करके डाली हूँ। अब इसमें डालेंगे mini idli. अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हमें पाँच से सात मिनट तक भूनना है। यदि आप इडली को और स्पाइसी खाना करके खाना चाहते हैं तो आप इसमें लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं। अब ये भुन गया है। अब इसे हम एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। मिनी रवा इडली को गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। आप इसके साथ सांबर, ग्रीन चटनी, नारियल चटनी या केचप किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। आप बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं और ये बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट है जो बहुत ईजिली बन के रेडी हो जाती है। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट करके मुझे बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।